सॉल्व करने की कोशीद करो ॥ै फुद सॉल्व करो ये कहता है THISOO फॉलइंग सिस्ट्रम यह वीच्व फॉलिप लेंद्ध है कि अगर वेवलेंद्ध एन इस्कॉल टो से एन ऊश्कॉल टू टू से एन इस्कॉल यहां पर था और यहां से डी एक्साइट हुआ तो इसमें जो वेव लेंद्थ होती है लेंड़ा वो जन्रेट हो जाती है तो उस लेंड़ा की वेलू कैसे निकालते हैं उस लेंड़ा की वेलू तो यह सी अपन्ड डेल्टा इन दोनों के बीच का एनर्जी का डिफरेंस तो एनर्जी डिफरेंस निकालने हम मीनिममम कब होगा यह यह थो हर एक अलग-अलग इनर्जी लेवल है तो इनर्जी जन्रल एनर्जी जो है एनर्जी एन दर्विट में माइन थर्टीन.6 एन स्क्वार जेड़ स्क्वार इन तॉने थी तो में हुआ कि हर एक का इनर्जी चालने जेड़ और येन की वेलू रखे क्योंकि एन और एनर्जी डिफ्रेंस जो डेल्टा ही है वो इनर्जी का डिफ्रेंस है तो हमें पता चल जाएगा नहीं तो हमारे पार डायरेक्ट इसका रिजल्ट है ना डायरेक्ट फार्मूला है तो वेब नंबर यहां से वन रखो फिर टू रखो ऐसे याद कर लो तो अब one upon lambda proportional होगा क्योंकि आब देखो यह तो फिक्स है इन सभी एटम के लिए जो भी एटम आयना है तो यह तो फिक्स है और रिगबर कॉंस्टेंट भी फिक्स है तो one upon лamda proportional होगा z square के अब अगर z square के proportional है प्यारे बच्चों तो यहां पर तुम अगर देखोगे तो सब्सक्राइब कर लिए सब्सक्राइब धेर्ड जेड़ होगी अब जैड इस फिरी मतलब प्यारे बच्राइब कि अगर मेरा पूरा